जय हिंद दोस्तों, झारखंड के एक और जिले के सिविल कोर्ट में ग्रुप डी भर्ती निकल कर आ चुकी है। दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं यह गढ़वा जिले के ऑफिशियल साइट है और यहाँ पर दोस्तों नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया गया। दोस्तों अगर अभी तक आप अपना आवेदन नहीं किए हैं, क्योंकि दोस्तों समय जो है बहुत नजदीक है और इसमें आवेदन करने के लिए दोस्तों ऑफलाइन आवेदन करना है तो बहुत कुछ इसमें दोस्तों आपको प्रक्रिया है, तो कैसे आवेदन करना है फुल नोटिफिकेशन के अनुसार दोस्तों बताने वाला हूं, क्योंकि दोस्तों बहुत सारा अभ्यर्थी का कंफ्यूजन है कि जो आवेदन करना है, जो आवेदन है वह हाथ से फॉर्मेट तैयार करना है या आपको डाउनलोड करके उसमें भरना है या दोस्तों टाइपिंग करके भरना है। इस प्रकार की काफी मेरे पास कमेंट भी आ रहा है। तो दोस्तों सब कुछ डाउट क्लियर करके इस वीडियो में जानकारी देने वाला हूं, तो वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक जरूर वॉच करें। अगर नए हैं चैनल पर तो चैनल को सब्सक्राइब करके दोस्तों के साथ भी शेयर कर दें, क्योंकि दोस्तों यहां पर जो भी जानकारी मिलती है एक कैंडिडेट के माध्यम से वह भी सही और सटीक। तो चलिए बिना देर किए हुए वीडियो स्टार्ट करते हैं और सभी जानकारी को जानते हैं।
दोस्तों फुल नोटिफिकेशन देखने के लिए आपको इस पर क्लिक करना है, चतुर्थ श्रेणी कर्मचारी की भर्ती पर क्लिक करना है, क्योंकि दोस्तों इस पर क्लिक कीजिएगा तो आपको एक पीडीएफ मिलेगा। देखिए दोस्तों यह पीडीएफ ओपन होकर आ गया, जो कि व्यवहार न्यायालय गढ़वा। दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं विज्ञापन संख्या जीरो एक दो हज़ार तेईस। यह विज्ञापन संख्या दोस्तों छोटे वाले इन्वेलप पर और बड़े वाले इन्वेलप यानी छोटे वाले लिफाफे पर और बड़े वाले लिफाफे पर, दोनों पर दोस्तों फर्स्ट में यही भरना है। उसके बाद दोस्तों अपना पद का नाम भरना है, यानी किस पोस्ट के लिए अप्लाई करना चाहते हैं। उसके बाद अपना कैटेगरी यानी कौन से कैटेगरी से आते हैं, एससी एसटी जनरल जो भी है ऊपर में भरना है। एक तरफ दोस्तों आपको वह पता भरना है जिस पर आपको भेजना है और एक तरफ आपका पूरा एड्रेस रहेगा, आपका नाम और आपका जो भी विलेज है, ग्राम है, आपका पोस्ट है, पिन कोड सहित दोस्तों आपको एड्रेस दोनों लिफाफे पर भरना है। यहाँ पर दोस्तों देख सकते हैं सभी पोस्ट का नाम दिया गया है। दो नंबर में आपका प्यून आदेशपाल है, दफ्तरी है, चालक है। यहाँ पर पोस्ट भी दोस्तों आपको जो सैंतीस पोस्ट के लिए गढ़वा जिला में भर्ती आई है। यहाँ पर सभी पोस्ट का योग्यता यानी क्वालिफिकेशन भी दिया गया है। प्यून आदेशपाल के लिए आपके पास मैट्रिक होना चाहिए और दोस्तों इसमें सैलरी भी दे दिया गया है, देख सकते हैं अट्ठारह हजार से छप्पन हजार नौ सौ लेवल वन का यह दोस्तों आपका पेमेंट मिलने वाला है। इसमें भर्ती कैसे होगा, आपको सिलेक्शन कैसे मिलेगा, तो यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों स्क्रीनिंग टेस्ट होगा, साक्षात्कार यानी इंटरव्यू और आपको टेस्ट के आधार पर होगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं दफ्तरी में भी आपको उतना ही पेमेंट मिलेगा, अठारह हजार से लेकर आपको छप्पन हजार नौ सौ लेवल वन का दसवीं पास होना चाहिए और एक वर्ष के दोस्तों कार्य अनुभव आपके पास होना चाहिए, यानी एक्सपीरियंस आपके पास होना चाहिए। इसमें दोस्तों कौशल परीक्षण और साक्षात्कार के आधार पर सीधे भर्ती आपको मिलने वाली है। दोस्तों चालक के लिए यहाँ पर दिया गया है, इसके लिए दोस्तों सैलरी आपको उन्नीस हजार नौ सौ से तिरसठ हजार दो सौ रुपये लेवल टू का सैलरी मिलेगा और मैट्रिक के साथ दोस्तों आपको एल एम भी लाइसेंस भी होना चाहिए, वह सभी अभ्यर्थी इसमें अप्लाई कर सकते हैं। इसमें दोस्तों चालक के लिए सिलेक्शन आपको ड्राइविंग टेस्ट होगा, स्क्रीन टेस्ट होगा, उसी के आधार पर आपको सिलेक्शन मिलने वाला है। दोस्तों चार नंबर में यहाँ पर देख सकते हैं उम्मीदवार भारत का नागरिक हो, मानसिक शारीरिक रूप से स्वस्थ हो, नैतिक चरित्र अच्छा हो, यानी दोस्तों आपके ऊपर कोई अपराधी मामला ना हो, वह सभी अभ्यर्थी इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों पांच नंबर में दिया गया है अनुसूचित जाति, अनुसूचित पिछड़ा वर्ग, अति पिछड़ा वर्ग, दिव्यांग, अगर आपको आरक्षण चाहिए, कमजोर वर्ग यानी ई डब्ल्यू एस के अभ्यर्थी हैं तो झारखंड से जो भी आपका सर्टिफिकेट होता है वह दोस्तों इसमें लगाना होगा, तभी आपको इसमें छूट मिल सकता है। दोस्तों सात नंबर में यहाँ पर देख सकते हैं एक अगस्त 2022 को कम से कम 18 बरस और दोस्तों यहाँ पर सबसे आपको लास्ट रखा गया है 40 बरस, जैसे कि 18 से 35 आपको जनरल के लिए लिखा गया है। उसके बाद दोस्तों आपको अति पिछड़ा जाति के लिए यहाँ पर लिखा गया, जैसे कि ओबीसी से आते हैं तो दोस्तों आपको यहाँ पर सैंतीस बरस, महिला है तो अड़तीस बरस आपको मिलेगा। और दोस्तों अगर आप अनुसूचित जाति, अनुसूचित जाति महिला पुरुष है तो चालीस बरस दोस्तों यहाँ पर मिलने वाला है। तो आप लोग एक बार एज देख लीजिएगा। दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं आपको आठ नंबर में सब कुछ दिया गया, अपनी उम्र जो भी योग्यता के संबंधित प्रमाण पत्र हैं दोस्तों स्व अभिप्रमाणित यानी खुद से आपको सिग्नेचर करना है सभी डॉक्यूमेंट पर, और दोस्तों तभी आपको अटैच करना है, तभी पिनअप करके सभी आपको फॉर्म के साथ भेजना है। यहाँ पर देख सकते हैं प्रति आवेदन के साथ संलग्न करें, यानी दोस्तों अभिप्रमाणित स्व अभिप्रमाणित करके खुद से आपको इसमें अटैच करना है। यहाँ पर दोस्तों आपको देख सकते हैं नौ नंबर में लिखा है कि देवनागरी लिपि में यानी हिंदी में दोस्तों सब कुछ आपको लिखना है। और 28 फरवरी 2023 के अंदर दोस्तों अंदर आपको निबंधित डाक यानी रजिस्ट्री के माध्यम से या स्पीड पोस्ट के माध्यम से दोस्तों यहाँ पर टाइम भी दिया गया है, जो कि दस बजकर तीस मिनट से आपको शाम पाँच बजे तक दोस्तों यह आवेदन चल जाना चाहिए, नहीं तो दोस्तों आपको आवेदन जो पत्र है स्वीकार नहीं किया जाएगा, रद्द कर दिया जाएगा। साथ में दोस्तों आपको तीन फोटो भी दिया गया है, दस नंबर में देख सकते हैं आपको तीन फोटो देना है। दोस्तों दो फोटो आपको सटना है, एक एडमिट कार्ड पर और एक दोस्तों आपको आवेदन पत्र के ऊपर, जो कि आगे मैं बताने वाला हूं। और उस पर दोस्तों आपको गजेटेड ऑफिसर यानी राज्यपति।
का अधिकारी से सिग्नेचर और मोहर भी कराना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं दस नंबर में ही लिखा है दोस्तों, यहाँ पर आपको एक लिफाफे देना है छोटा वाला, जो इस पर चालीस रुपये का टिकट होगा। दोस्तों यह टिकट किस लिए लिया जा रहा है और यह दोस्तों लिफाफे किस लिए लिया जा रहा है, यह भी मैं जानकारी देने वाला हूँ, क्योंकि दोस्तों इसी में आपको एडमिट कार्ड आएगा। जो अभी आप भर के भेज रहे हैं आप एडमिट कार्ड, वही एडमिट कार्ड दोस्तों आएगा। तो जैसे आप रजिस्ट्री करने जाइएगा, स्पीड पोस्ट करने जाइएगा तो चालीस रुपया लगेगा खर्चा, वही दोस्तों आपको खर्चा यहाँ पर लिया जा रहा है दोबारा आने के लिए। तो दोस्तों यहाँ पर आप लोग समझ गए होंगे कि किस लिए जा आ रहा है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर सभी आपको डॉक्यूमेंट को क्या करना है, जीरोक्स कराना है। दोस्तों जीरोक्स कराने के बाद दोस्तों सभी पर सिग्नेचर खुद से करना है और डेट के सहित दोस्तों सिग्नेचर कीजिएगा तो बहुत अच्छा होगा। लेकिन सिग्नेचर कीजिएगा जैसे मैट्रिक का मार्कशीट हो गया, प्रोविजनल ओरिजिनल हो गया, जो भी आप डॉक्यूमेंट दे रहे हैं उसमें अटैच करना है। आपको निवास प्रमाण पत्र हो गया या दोस्तों ई डब्ल्यू एस हो गया या जाति सर्टिफिकेट हो गया, सब पर सिग्नेचर करना है। और दोस्तों दो फोटो साटना है और एक फोटो को ऊपर में नथी कर दीजिएगा, पीछे में छोटा वाला इन्वेलप भी लगा दीजिएगा। सभी डॉक्यूमेंट के दोस्तों अच्छे तरीके से आपको अटैच करना है, यानी पिनअप करके तभी भेजना है। नहीं तो दोस्तों अगर आप ऐसे ही लिफाफे में डाल दीजिएगा तो वहाँ पर कोई आपको पड़ेगा नहीं, डायरेक्ट उधर कचरा में फेंक दिया जाएगा। दोस्तों जो आवेदन का पता है यहाँ पर देख सकते हैं, आवेदन भेजने के पता जो कि दोस्तों सेवा में प्रभारी न्यायाधीश व्यवहार न्यायालय गढ़वा झारखंड, पिन कोड यहाँ पर दिया गया है दोस्तों बिरासी इक्कीस चौदह पर आपको भेजना है। तो उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आवेदन कैसे करना है तो देख सकते हैं विज्ञापन संख्या लिखा हुआ है, यहाँ पर पद का नाम लिख दीजिएगा जो भी आप पद के लिए आवेदन करना चाहते हैं। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर फोटो फोटो साट देना है और राजपत्रिका अभि अधिकारी द्वारा अभिप्रमाणित करा लेना है, यानी कोई भी आपका अधिकारी हो उस पर गजेटेड ऑफिसर होना चाहिए, उससे सिग्नेचर मोहर करा लेना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर हिंदी अंग्रेजी में अपना नाम लिखना है बड़े अक्षरों में। उसके बाद पिताजी का नाम, यहाँ पर जन्म तिथि तीन नंबर में। उसके बाद दोस्तों चार नंबर में एक अगस्त 2022 को आपका कितना उम्र हो रहा है तो यहाँ पर आपका वर्ष, यहाँ पर महीना, यहाँ पर दिन, सब कुछ लिख देना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं आपको पता लिखना है पिन कोड के साथ, यहाँ पर पता लिख लीजिएगा। सात नंबर में मोबाइल नंबर, आठ नंबर में ईमेल आईडी अगर हो तो आप डाल सकते हैं, नहीं है तो कोई बात नहीं है। उसके बाद दोस्तों नौ नंबर में आपको राष्ट्रीयता में आपको भारतीय भराएगा, यहाँ पर देख सकते हैं। उसके बाद दोस्तों दस नंबर में यहाँ पर अपना मैट्रिक इंटर का सभी कुछ डिटेल डाल देना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं अपना कैटेगरी लिखना है, जो भी आप कैटेगरी से आते हैं, जो कि समान जाति से आते हैं, ई डब्ल्यू एस से आते हैं, बी सी से आते हैं, जो भी है कैटेगरी यहाँ पर लिख ले लीजिएगा। उसके बाद दोस्तों अगर आप यहाँ पर विकलांग है तो आप यहाँ पर हाँ लिखिएगा चौदह नंबर में, अगर नहीं है तो नहीं लिखिएगा। उसके बाद दोस्तों तेरह नंबर में अपना लिंग स्पष्ट करें, यानी दोस्तों आप यहाँ पर जो महिला है या पुरुष है तो यहाँ पर लिखना होगा। उसके बाद दोस्तों आपको पंद्रह नहीं भरना है, अगर आप कर्मचारी हैं, सरकारी कोई कर्मचारी हैं तो यहाँ पर आपको भरना होगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर लास्ट में आपको दिनांक यानी आपका डेट डालना है जिस दिन भेजना है, और अपना स्थान जहाँ से भेज रहे हैं उसका स्थान यहाँ पर आपको सिग्नेचर कर लेना है दोस्तों। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं आपको दिया गया है प्रवेश पत्र, पत्र जो कि ख में यहाँ पर दोस्तों ऊपर में कुछ नहीं भरना है आपको। यहाँ पर देख सकते हैं लिखा है अभ्यर्थी द्वारा भरा जाएगा, तो यहाँ पर आवेदन का नाम, अपना नाम लिख लीजिएगा, पिताजी का नाम, और यहाँ पर आपका फुल एड्रेस जो कि पिन कोड सहित होना चाहिए। दोस्तों चार और पाँच आपको नहीं भरना है, वहाँ से भरकर आएगा तभी आप जाकर वहाँ पर इंटरव्यू दे सकते हैं, साक्षात्कार दे सकते हैं। यहाँ पर एक फोटो चिपका दीजिएगा। तो दोस्तों इसी प्रकार से आपको भरना है। और कोई भी हमसे जानकारी चाहिए तो डायरेक्ट फोन उठाइए और हमें कॉल कीजिए seven zero five zero six four three eight two eight पर दोस्तों कॉल कर सकते हैं या व्हाट्सएप कर सकते हैं। आपका छोटा भाई हमेशा हेल्प करने के लिए आप लोग के साथ है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई जानकारी के साथ। जय हिंद, नमस्कार।